Hello everyone, good evening, नमस्कार, जय हिंद। स्वागत है आप सभी का DAGAR CONCEPT के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। तो भाई कैसे हैं आप सभी लोग? भाई सही तो नहीं होंगे आप सभी लोग। कारण यह है कि सही करने लायक या फिर बच्चों को सही छोड़ा ही नहीं है हमारी सरकार ने। अभी अभी यानी आज ही अपनी इंडियन आर्मी की साइट पे एक और नोटिस आया है। नोटिस नहीं, आप यूँ कहेंगे कि अब उन्होंने फिर से अपनी साइट को अपडेट किया है और उस साइट पे उन्होंने क्या किया है, आप में से बहुत सारे बच्चे जानते भी होंगे और जो नहीं जानते हैं उनको इन्फॉर्मेशन मैं दे देती हूँ कि अब की बार हमारी आर्मी ने क्या छेड़छाड़ की है। तो देखो भाई, आप जैसे ही इंडियन आर्मी की साइट पे जाओगे, आपको इंडियन आर्मी की साइट पे आपको आपके एज क्राइटेरिया में कुछ बदलाव देखने को मिलेंगे, जहाँ पे अपनी एज के साथ छेड़छाड़ कर दी गई है। एक तो नर्सिंग असिस्टेंट की एज और एक अपनी Tradesman की उम्र, इन दोनों की आयु सीमा के साथ अपनी इंडियन आर्मी ने बहुत ही, यानी कि मैं तो यूँ कहूँगी कि बहुत ही गलत किया है बच्चों के साथ, ठीक है। क्योंकि आप सभी को पता है दो दिन पहले भी ऐसा ही कुछ साइट पे किया गया था, दो दिन पहले भी ऐसे ही उम्र के साथ छेड़छाड़ की गई थी, जिसमें ट्रेड्स के जो बच्चे थे, ट्रेड्स के बच्चों की आयु कर दी गई थी तेईस वर्ष, ठीक है। वहाँ पे ये किया गया था कि भाई ट्रेड्स वाले बच्चों को तेईस वर्ष तक के बच्चों को मौका मिलेगा और नर्सिंग वाले बच्चों की भी उस टाइम पे उम्र दिखा रहे थे तेईस वर्ष कि नर्सिंग वाले जो बच्चे हैं वो तेईस तक अप्लाई कर सकेंगे। वो पहले भी एज उनकी एज it is यही ये की ये थी, चलो उनकी एज में उस टाइम पे कोई छेड़छाड़ नहीं किया गया था, लेकिन ट्रेड्स की उम्र को बढ़ा के इक्कीस से तेईस कर दिया गया था। बच्चों के मन में खुशी की लहर थी कि चलो हम भी खुश थे कि कम से कम ट्रेड्स वाले बच्चों का तो भला हो जाएगा। जो बच्चे Tradesman से बिलोंग करते हैं कम से कम वहाँ तो दो, दो साल का बच्चों को एक एज में छूट मिल रही है, कम से कम वहाँ तो दो साल का बच्चों को मौका मिल रहा है। चलो जीडी वाले हो सकता है, और एक उम्मीद की किरण भी हमारे मन में थी कि हो सकता है कि आगे चल के थोड़ा बहुत, ज्यादा नहीं तो कम से कम छह महीने का रिलैक्सेशन जीडी वाले बच्चों को भी मिल जाए और अप्रैल से अक्टूबर के बीच में जो बच्चे मझधार में लटके हुए हैं उनका कुछ भला हो जाए। लेकिन आज एक बार फिर से साइट पे एक और अपडेट आ गई है और उस अपडेट ने क्या नर्सिंग, क्या ट्रेड्स और क्या आर्मी जीडी सभी की भावनाओं के साथ बिल्कुल ऐसा खिलवाड़ कर दिया कि यूँ समझ लीजिए इससे भद्दा मजाक अपने किसी आर्मी सोल्जर के लिए कुछ हो ही नहीं सकता। ट्रेड्स की उम्र को घटा के दोबारा इक्कीस वर्ष कर दिया गया है, दोबारा इक्कीस, और एनए की उम्र को भी घटा के इक्कीस वर्ष कर दिया गया है। अब आप मुझे बताइए, जब ट्रेड्स की उम्र उन्हें इक्कीस वर्ष ही करनी थी तो दो दिन पहले उस उम्र को बढ़ा के तेईस वर्ष करने की जरूरत क्या थी? क्या आप बच्चों की भावनाओं के साथ खेलना चाहते हो?
दो दिन बच्चों को खुश कर दिया। अब उस खुशी में जाने कितने बच्चे उन दो दिनों के अंदर अपना सामान बांध के अपने गांव से किसी दूसरे शहर में चले गए होंगे कि हमें मौका मिल रहा है, लास्ट चांस है, तो चलो एक बार आखिरी बार दाव लगा लेते हैं। कितने बच्चे होंगे जिन्होंने कहीं ना कहीं कोर्स ले लिया होगा, जिन्होंने स्टडी मटेरियल खरीद लिया होगा, जिन्होंने दोबारा से अपने सपने सजाने शुरू कर दिए होंगे कि दोबारा इंडियन आर्मी का सपना हम लेके बैठेंगे। अरे कितने बच्चे ऐसे नर्सिंग के थे जो तेईस वाली उम्र को लेके पिछले छह महीने से तैयारी करने में जुटे हुए थे कि भाई नर्सिंग की उम्र तो तेईस है, तो हम तो अभी कोई खतरे में है नहीं, हम लोग तैयारी कर लेते हैं। दो साल के उन बच्चों को आपने एक नोटिस से बाहर निकाल दिया, बच्चे बाहर हो गए। अब वो छह महीने की उनकी तैयारी अगर वो बच्चा किसी दूसरे शहर में रह के कर रहा था तो उनके कारण जो लाखों रुपए उसने अपने खाने खर्चे के, रहने के, फीस के खर्च दिए, क्या उसकी पूर्ति आप लोग कर देंगे? आपने तो उस बच्चे को सरासर एक झटके में ये बोल दिया कि आप हमारे लायक हो ही नहीं। ये कहाँ का न्याय है भाई? या तो आप इनको इनकी उम्र में छेड़छाड़ करना ही नहीं चाहिए था, या फिर आप पहले ही सूचना इन बच्चों को दे देते कि आगे चल के हम ऐसा कुछ करने वाले हैं, तो आप लोग पहले से ही अपनी तैयारी मत करो, अपनी प्लानिंग मत करो। अब आपकी इन हरकतों को देख के तो हमें ऐसा लगता है कि थोड़े दिनों में जब आर्मी का अपना प्रॉपर नोटिफिकेशन आएगा ना, क्योंकि अभी तो आपने केवल एक छोटा सा नोटिस डाला है जिसमें आपने सिर्फ ये बताया है कि हमारे फॉर्म कब से भरे जाएंगे, लेकिन आपने प्रॉपर नोटिफिकेशन अभी नहीं दिया है। जिस दिन आप प्रॉपर नोटिफिकेशन दोगे, हमें तो उम्मीद है हो सकता है आप अपने जीडी वाले बच्चों के साथ एक और धोखा कर दो, हो सकता है इनकी उम्र को आप ले आओ उन्नीस के ऊपर, क्या भरोसा है। जब इनकी दो दो साल उम्र आपने घटा दी तो क्या पता आप इनको उठा के उन्नीस पे टेक रख दो कि जीडी वाले तो उन्नीस से ज्यादा भर ही नहीं सकते। और भाई खुशी की बात मत मानना इसको, इक्कीस वर्ष नाम मात्र की है। ये इक्कीस दिखाया जा रहा है ना जो आपको कि ट्रेड्स की इक्कीस हो गई, एनए की इक्कीस हो गई, इक्कीस विक्कीस कुछ नहीं है। जिस दिन रजिस्ट्रेशन करवाने जाओगे ना उस दिन मैं आपको बता दूं, बीस से बीस साल का होके छह महीने वाला जो बच्चा ना, साढ़े बीस साल का जो खुद को मानता है, फॉर्म एक्सेप्ट नहीं करेगी आपकी आर्मी, फॉर्म एक्सेप्ट नहीं करेगी, क्योंकि डेट ऑफ बर्थ का क्राइटेरिया जो उसने अक्टूबर से रख दिया है ना, उसके अंदर बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो बीस साल छह महीने, बीस साल चार महीने जिनकी उम्र है, जो अभी इस ढंग से साढ़े बीस के भी नहीं हुए हैं, वो बच्चे आज ओवर एज होके बैठे हैं। तो इसका मतलब तो यह है इक्कीस भी नाम मात्र का है, इसमें से कम से कम छह छह महीने और घटा लो आप, साढ़े बीस साल। अब आप ये बताइए, ये मजाक नहीं तो और क्या है? ये मजाक ही तो है, बच्चों की भावनाओं के साथ खिलवाड़ ही तो किया। दो दिन खुशी की लहर। और बच्चों भाई सभी सही बात बताऊं ना, जैसे ही साइट पे कुछ होता है ना, एकदम से पूरा का पूरा, यानी कि ये जो ये है ना अपना यूट्यूब का, यानी कि जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, एकदम से कूद पड़ते हैं। थोड़ा सब्र तो करो, अरे दो दिन पहले साइट पे पता नहीं कहाँ से कौन से कॉलम में घुस के कि भाई साहब एज ये कर दी है और उस पे नोटिफिकेशन डालने शुरू कर दिए, उस पे वीडियो बना के डालना शुरू कर दिया कि एज बढ़ गई है, एज बढ़ गई है, एज बढ़ गई है। अरे प्रॉपर साइट के ऊपर फ्रंट में नोटिफिकेशन तो आने दो। अरे आपने तो बच्चों को उम्मीद, भाई उम्मीद देने में ना यूट्यूबर भी कोई कमी नहीं छोड़ रहे हैं, कोई कमी नहीं छोड़ते हैं। उन्होंने भी पूरा वायरल कर डाला, रात के 11 बजे वीडियो डाल डाल के कि भाई साहब बढ़ गई एज, बढ़ गई एज, बढ़ गई, बच्चों को खुश कर दिया। अब आप क्या बोलोगे, अब आप क्या बोलोगे? यानी कि अगर ये सूचना बच्चों तक नहीं पहुंच पाती तो शायद कुछ बच्चे अगर आज साइट देखते तो उनको कुछ बदलाव नहीं दिखता, वो बोलते पहले भी इक्कीस थी अब भी इक्कीस है, कोई फर्क नहीं है, शांत रहते। लेकिन कहीं ना कहीं ये जो जल्दबाजी होती है ना, ये जो व्यूज बटोरने की चीज होती है, ये चीज भी हम लोगों का जो है ना बच्चों का मनोबल तोड़ने में ना बड़ी भूमिका निभाती है। तो मैं आप सब सभी बच्चों से बस यही रिक्वेस्ट करूंगी भाई, अभी साइट पे ये उम्र अपडेटेड है कि ट्रेड्स की उम्र वापस से इक्कीस कर दी गई है, नर्सिंग की उम्र घटा के इक्कीस वर्ष कर दी गई है, जीडी की उम्र अभी भी इक्कीस वर्ष ही है, उसके साथ अभी कोई बदलाव हुआ नहीं है। तो मैं आपको कहूंगी भाई, किसी भी प्रकार का कोई भी फैसला लेने से पहले एक बार प्रॉपर नोटिफिकेशन का इंतजार कर लीजिए, उसके बाद ही कोई डिसीजन लीजिएगा, क्योंकि जब तक फाइनल नोटिफिकेशन नहीं आता ये उम्र में पता नहीं कितने बदलाव आपको देखने को मिलेंगे। तो फैसला आपका है, क्योंकि एक बार आप जब घर से निकल जाओगे ना तैयारी के लिए, उसके बाद दोबारा घर पे लौटना ना बहुत बड़ी बात हो जाती है भाई। और खास तौर पे चार छह महीने पढ़ाई को देने के बाद फिर पता चले कि हम तो जिस चीज की तैयारी कर रहे थे उसमें जाने लायक है ही नहीं, उसके बाद खुद को किसी और चीज में ढालना इतना आसान नहीं होता है। तो आप सभी लोग सतर्क रहेंगे इसके प्रति। और भाई मैं यही कहूंगी कि इस चीज के ऊपर एक होना चाहिए, बच्चों के लिए कुछ किया जाना चाहिए कि आप ये बच्चों के साथ ये छेड़छाड़ क्यों कर रहे हो, ये एनए वाले बच्चों के साथ गलत क्यों किया भाई आपने, क्यों आपने इन बच्चों को दो दिन खुश करके उनके साथ ये कर दिया, क्यों जीडी के वो छह महीने वाले बच्चे आज अंधकार में बैठे हैं जिनकी आयु सीमा आपके कारण अंधकार में है। या तो भाई फिक्स कर दो इन बच्चों को कि उम्र हमेशा ये रहेगी, आप क्या तैयारी करो तो अपनी उम्र देख के करना शुरू किया करो, अदरवाइज आप इन बच्चों को मौका दो। अरे ज्यादा नहीं तो कम से कम छः छः महीने का तो रिलैक्सेशन आप इनको दे ही सकते हो। तो भाई ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करो। मैं तो यही कहूंगी कि इसके ऊपर हर जगह वीडियो बननी चाहिए, हर एक प्लेटफॉर्म पे वीडियो बननी चाहिए, इसीलिए बननी चाहिए ताकि ये बात जो है ना, ये जो ज्यादती की गई है, ये जो इक्कीस वर्ष की ज्यादती इन बच्चों के साथ की जा रही है, इसके खिलाफ आवाज उठानी चाहिए कि मौका दो, हर किसी को मौका दो ताकि इन बच्चों की आवाज सरकार के कानों तक पहुंचे। भाई साहब अगर अभी कुछ हो गया तो हो गया, एक बार प्रॉपर नोटिफिकेशन आ गया ना तो कुछ नहीं हो पाएगा।
तो रजाई से बाहर निकलो, एक्टिव हो थोड़े, वीडियो को शेयर करो, जो वीडियो आपको मिलती है उस वीडियो को वायरल करो, शेयर करो, ताकि वो वीडियो जितने ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगी लोग मुहिम से जुड़ेंगे। चार लोग देखेंगे सो जाएंगे, जो आर्मी से जुड़े ही नहीं है ना उनको कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके ऊपर क्या बीत रही है, ठीक है। तो आप सभी लोग इस चीज को, पहली बात तो आर्मी की साइट से खुद कनेक्टेड रहिए, दूसरा कोई भी डिसीजन आप महज किसी वीडियो को देख के नहीं लेंगे, आप सोच समझ के डिसीजन लेंगे, उसके बाद ही कुछ आगे हो पाएगा। तो इस मुहिम से सारे के सारे जुड़िएगा भाई, कुछ ना कुछ जरूर होना चाहिए। तो मिलते हैं आपसे भाई, आप, आपके लिए हम, हमारा सपोर्ट हमेशा रहेगा, हमसे जो बन पड़ेगा आपके लिए हमेशा करेंगे और आपके लिए हमेशा खड़े रहेंगे, जो कुछ होगा हम जरूर करेंगे। तो बस आपका सपोर्ट चाहिए और मिलेंगे आपसे अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद सभी को।